congress कार्यकर्ताओं पर हो रहे अन्याय और अत्याचार के निराकरण के लिए बैठक हुई। बता दें, congress प्रशासनिक अत्याचार निवारण समिति की बैठक राज्यसभा सांसद और पूर्व मुख्यमंत्री digvijay singh की अध्यक्षता में हुई। समिति के अध्यक्ष digvijay singh ने कहा कि कार्यकर्ताओं को प्रताड़ित करने के केस congress पार्टी लड़ेगी और सभी के केस फ्री में लड़े जाएंगे। बता दें कि जिम्मेदारी भी कई लोगों को दी गई और मामले में तहसील कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट तक की लड़ाई लड़ी जाएगी। उन्होंने कहा कि छोटे छोटे केस में congress कार्यकर्ताओं को सताया जा रहा है। जब कोई केस नहीं होता है तब भी 151 में कार्रवाई की जा रही है। 9 कांग्रेसियों पर जबरन के केस लादे गए हैं। गैर कानूनी ढंग से कार्रवाई करने वाले अधिकारियों को भी कोर्ट में खड़ा करेगी। सांसद दिग्गी ने कहा, पार्टी परिवर्तन संकल्प अभियान शुरू होने जा रहे। दतिया, सुर्खी, बदनावर में नाथ की सभाओं को रखा जाएगा। बीजेपी ने वोटर लिस्ट में फर्जीवाड़ा किया है।
कमलनाथ जी के निर्देशन पर जितने भी प्रताड़ित congress के कार्यकर्ता होंगे, चाहे वो तहसील स्तर के प्रकरण हो, चाहे एसडीएम स्तर के प्रकरण हो, कलेक्टर के यहाँ के first class magistrate, DJ court या हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, जो भी ऐसे कार्यकर्ताओं पर प्रताड़ित करने के झूठे प्रकरण बनाए गए हैं, उनकी लड़ाई congress पार्टी लड़ेगी और मुफ्त में।